programming सीखने के लिए हमारे चैनल learn coding को सब्सक्राइब करें। आज हम आपको कैलकुलेटर का प्रोग्राम बना के दिखाएंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और रिमाइंडर फाइंड करके आपको दिखाएंगे। तो इस प्रोग्राम को हम बिना switch case के बनाने वाले हैं। तो जब भी आपको अगर मैं बोलूँ कि ऐड करो तो कम से कम आपके पास कितना नंबर होना चाहिए, दो नंबर होना चाहिए। सब्ट्रैक्शन के लिए भी कम से कम हमारे पास दो नंबर होना चाहिए। कोई भी अरिथमेटिक ऑपरेशन अगर हम परफॉर्म करते हैं तो कम से कम हमारे पास दो नंबर होना चाहिए, तभी हम कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इंटीजर टाइप का दो वेरिएबल बना लेते हैं। इसी दो वेरिएबल ए बी में हम क्या करेंगे, दो नंबर को इनपुट कराएंगे। दो नंबर इनपुट होने के बाद अब हमें एडिशन परफॉर्म करना है कि सब्ट्रैक्शन करना है। अलग अलग ऑपरेशन होते हैं, पांच ऑपरेशन हमें परफॉर्म करना है, तो एक टाइम में हम एक ही करेंगे क्योंकि कैलकुलेटर में भी हम वही करते हैं, एक टाइम में एक ऑपरेशन ही परफॉर्म होगा। तो उसके लिए हम चॉइस पास करेंगे। तो सी एच नाम का एक वेरिएबल बना लेते हैं। ये सी एच वेरिएबल ही डिसाइड करेगा कि हम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, प्रिंटफ फंक्शन की मदद से यहाँ पे एक मैसेज पास कर रहे हैं, एंटर यूज़र चॉइस, ठीक है, यानी आप क्या करना चाहते हैं सबसे पहले। तो चॉइस हम इनपुट ले लेते हैं सी एच वेरिएबल में, तो इंटीजर वैल्यू ही है ये भी, तो उसके लिए percent D comma M percent C H. तो चॉइस इनपुट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, दो नंबर इनपुट करना है। तो दो नंबर इनपुट करना है तो फिर से यही दो फंक्शन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इनको पेस्ट करते हैं, इसको चेंज करते हैं एंटर टू नंबर्स, ठीक है, ये हो गया हमारा मैसेज। अभी यहाँ पे क्या करना, दो नंबर इनपुट करना है, तो परसेंट डी एक और लगा देंगे फॉर्मेट स्ट्रिंग। पहला नंबर वेरिएबल ए में, दूसरा नंबर वेरिएबल बी में, दो नंबर भी इनपुट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अपना अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था विदाउट यूजिंग switch case हम आपको करके दिखाएंगे। इसका मतलब हम if else if ladder statement use करने वाले हैं। इसमें क्या होगा, मल्टीपल if block होगा और अलग-अलग कंडीशन होगा। तो सबसे पहले हम उसका सिंटैक्स डिज़ाइन कर देते हैं। सिंटैक्स रहेगा, coding करने में एक परसेंट का भी दिक्कत नहीं आएगा। हमें पांच ऑपरेशन परफॉर्म कराने हैं तो फाइव ब्लॉक बना देते हैं एल्स if का, और लास्ट में अपना एक एल्स का ब्लॉक रहेगा, ठीक है। ये सिंटैक्स रेडी है। सबसे पहला यहाँ पे हमारा कंडीशन होगा, अगर सी एच का वैल्यू वन होता है तब क्या होगा, तब हम ए प्लस बी करेंगे, दो नंबर को ऐड करेंगे और इसको स्टोर करा देंगे वेरिएबल ऐड में, और क्या करेंगे, प्रिंट कर देंगे, तो हमें एडिशन प्रिंट में मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक मैसेज भी पास कर दे रहे एडिशन।
उसके बाद परसेंट डी और ऐड वेरिएबल को प्रिंट कर देंगे। बस अब यही काम हमें बाकी में भी करना है। अगर मान लो सी एच का वैल्यू टू होता है, यूज़र चॉइस में हम टू इनपुट करते हैं, तब क्या होगा, तब हमें सब्ट्रैक्शन परफॉर्म करना है। तो यहाँ पे ए माइनस बी कर देंगे, इस वेरिएबल को सब्ट्रैक्शन वाला बना देंगे, इस मैसेज को चेंज कर देते हैं सब्ट्रैक्शन, ठीक है, और यहाँ पे सबको प्रिंट कर देंगे। इसी तरह से अगर मान लो यूज़र चॉइस में हम इनपुट करते हैं सी एच का वैल्यू थ्री, फिर क्या होगा, हमें मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना पड़ेगा, तो ए इंटू बी कर देंगे। बहुत आसान है coding, ठीक है, आपको भी ऐसे ही करनी है मल्टीप्लिकेशन। सबसे पहले तो सिंटैक्स लिख लो, जैसा हमने एल्स if का सिंटैक्स यहाँ पे बना लिया। अभी देखो कितना आसानी से हम कोड लिखते जा रहे हैं। अभी हमारा अगर मान लो सी एच का वैल्यू होता है फोर, फिर क्या होगा, फिर हमें क्या करना है, डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ए डिवाइड बी करेंगे और इसके लिए एक वेरिएबल होगा डिव, और यहाँ पे क्या करते हैं, डिवीजन लिख देते हैं। अभी एक और केस होगा रिमाइंडर वाला, तो उसमें सी एच का वैल्यू अगर फाइव होगा तब क्या होगा, तब रिमाइंडर फाइंड करेंगे हम। तो रिमाइंडर कैसे फाइंड होगा, ये मॉडुलस वाला सिंबल यूज करेंगे, तो ये क्या करेगा, रिमाइंडर निकाल के दे देगा। इस मैसेज को क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं रिमाइंडर, और यहाँ पे आर ई एम वेरिएबल को हम प्रिंट कर देते हैं। तो हमारा कोड यहाँ पे रेडी है। यहाँ पे डिव वेरिएबल था, तो यहाँ पे हमने डिव को क्या किया, प्रिंट नहीं किया, ठीक है, कर दिए। अब मान लो इन पांचों केस के अलावा, यहाँ पे पांच कंडीशन है, इन पांचों कंडीशन के अलावा हम सी एच का वैल्यू कुछ ऐसा इनपुट कर दे जो इन पांचों में किसी से मैच ना करे, तब ये लास्ट में अपना एल्स ब्लॉक है, इसमें क्या लिख देते हैं, इसमें लिख देते हैं इनवैलिड चॉइस, ठीक है, चॉइस, ये वाला मैसेज एग्जीक्यूट करेगा। कोड हमारा रेडी है। अभी हम क्या कर रहे हैं, लास्ट में रिटर्न जीरो लिख देते हैं। इसका साइज थोड़ा सा कम कर रहे हैं ताकि आप क्या करो, देख पाओ एक बार में। इसको करते हैं रन और आपको आउटपुट दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ पे जितने भी वेरिएबल हमने बनाए हैं उसे हमने डिक्लेयर नहीं करा है, तो कर लेते हैं डिक्लेयर। यहाँ पे इंटीजर टाइप का ही वेरिएबल है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, ठीक है, उसके बाद क्या था, मल्टी था, उसके बाद डिवीजन के लिए डिव वेरिएबल था और रिमाइंडर के लिए ये आर ई एम वेरिएबल हमने यूज़ किया था। अब करते हैं रन, अब कोई एरर नहीं आना चाहिए। बिल्कुल यहाँ पे कोड रन हो चुका है। इसको हम ड्राई रन करके समझाएंगे ये काम कैसे कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमसे यूज़र चॉइस पूछेगा, एंटर यूज़र चॉइस, ठीक है। हम क्या कर देते हैं, यूज़र चॉइस में इनपुट कर देते हैं टू। अभी दो नंबर हम इनपुट करेंगे ना, यहाँ पे कर देते हैं। तो देखो सब्ट्रैक्शन यहाँ पे क्या आया है, थर्टी थ्री आया है। तो चलिए ड्राई रन करते हैं। देखो सबसे पहले यूज़र चॉइस में हमने सी एच का वैल्यू क्या लिया, टू।
और दो नंबर हमने इनपुट किया, पहला नंबर था 78 और दूसरा नंबर था हमारा 45। 45 वेरिएबल बी का वैल्यू था और ये 78 ए का वैल्यू था। अभी हम यहाँ पे देखेंगे क्या C H equal equal one है, सी एच का वैल्यू टू है, तो यहाँ पे मैच नहीं कर रहा, तो यहाँ पे ये नहीं होगा। अभी इसमें आएंगे, क्या सी एच का वैल्यू टू इस टू के साथ मैच कर रहा है, यहाँ पे मैच कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ये भी टू है और यहाँ पे भी टू है, तो ये ट्रू हो गया कंडीशन, तो ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट कर गया और दो नंबर का सब्ट्रैक्शन हमें आउटपुट में मिल गया। आप क्या कर सकते हैं, इस काम को ना नंबर इनपुट लेने के बाद कर सकते हो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा इस तरीके से। अभी प्रोग्राम को रन करेंगे, सबसे पहले हम नंबर इनपुट कर ले, फिर ना बताएंगे हमें करना क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे 100 कर लेते हैं, उसके बाद 4 कर लेते हैं। अभी यूज़र चॉइस में हम डाल देते हैं 4। तो देखो यहाँ पे रिजल्ट क्या आया है, डिवीज़न 25। ये क्यों आया है इसको भी समझा देते हैं। पहला नंबर हमने ए में इनपुट किया 100, बी का वैल्यू हमने लिया 4, और यहाँ पे सी एच में हमने क्या डाला था, चॉइस 4 डाला। तो क्या सी एच का वैल्यू 4 इस 1 के साथ बराबर है? नहीं। 2 के साथ भी बराबर नहीं है, इस 3 के साथ भी बराबर नहीं है। तो यहाँ पे देखिएगा क्या सी एच का वैल्यू 4 इस 4 के साथ बराबर है, यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो गया। जैसे ही कंडीशन ट्रू हुआ, पहला नंबर था 100, दूसरा नंबर था 4, तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे 25 यहाँ पे स्टोर हुआ और वो 25 यहाँ पे प्रिंट हो गया। फिर से करते हैं प्रोग्राम को रन। अभी हम क्या करते हैं, दो नंबर इनपुट कर देते हैं और इसका क्या करना है मुझे, इसका करना है मुझे मल्टीप्लिकेशन। तो हम क्या करते हैं, केस थ्री दबाते हैं। तो यहाँ पे देखो इसको और इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रिजल्ट आएगा। सेम वैसे ही आपको ड्राई रन करना है। अभी हम रिमाइंडर आपको दिखा देते हैं, रिमाइंडर वाला हमारा काम कर रहा कंडीशन की नहीं। मान लो 200 है और ये 100 है। अभी करते हैं 5। तो यहाँ पे देखो अगर हम 200 को 100 से डिवाइड करेंगे तो ये रिमाइंडर 0 देगा, पूरी तरह से डिविजिबल है। एक बार और रन कराते हैं, हमारा एक और ब्लॉक रह गया है, दो नंबर इनपुट कर देते हैं, ठीक है। अभी मान लो हमने यहाँ पे चॉइस में डाल दिया 9, तो यहाँ पे रिजल्ट क्या आ रहा है, इनवैलिड चॉइस। ऐसा इसलिए आ रहा क्योंकि सी एच का वैल्यू 9 किसी में मैच नहीं कर रहा है। हम आपको दिखा देते हैं, देखो यहाँ पे सी एच का वैल्यू 1 है, यहाँ पे 2 के साथ कंपेयर हो रहा, 3 के साथ हो रहा, 4 के साथ कंपेयर हो रहा, 5 के साथ कंपेयर हुआ और यहाँ पे 5 तक ही था। तो हमने क्या डाला था, 9 डाला था, तो किसी के साथ वो मैच नहीं किया, तो इस एल्स एल्स ब्लॉक में वो मैच किया।
अगर कोई भी यहाँ पे कंडीशन ट्रू नहीं होता है, किसी भी चॉइस से मैच नहीं होगा, तो वो एल्स ब्लॉक में आएगा और ये एल्स ब्लॉक तभी एग्जीक्यूट करेगा जब ऊपर का सारा इफ़ का ब्लॉक का कंडीशन फॉल्स हो जाएगा। तो इस तरह से हमने if else if ladder statement use करके calculator का सिंपल सा प्रोग्राम बना दिया। आप क्या करिएगा, इसी प्रोग्राम को switch case से बनाइएगा। अगर आपको कंप्लीट cprogramming सीखना है तो इस वीडियो पे क्लिक कर दीजिए जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है।